Hey guys, this is RJ Agam and welcome to my tip channel आज मैं आप लोगों के लिए Oxford Basic English Translation exercise 31 स्वार्व करूँगा I think एक लास आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा helpful है यदि आप इसी तरह के वीडियोज और देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़्यादी से सबस्क्राइब कर लें साथ ही यदि आप इसका प्रिवेस exercise देखना चाहते हैं या फिर इससे रिलेटेड बुक्स के और वीडियोज देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जागा वहां सब देख सकते हैं पेसेंस के साथ आपको कम्प्लेट वीडियो देखना है तभी आप प्यातर समझ पाएंगे तो चलिए अभी शेक्सर साइब को स्वालू करते हैं पहलान बाद है या लरका अच्छा है ठीक है तो पहने हम या लरका के लिए लिए लिखेंगे इंगलिस अब इज के बाद नोट लगा देना ठीक है इज के बाद या फिर आर के बाद आपको नोट लगा देना उसके बाद कम्पलिमेंट ठीक है और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इज या फिर आर सेंटेंस के सुरात करना उसके बाद सब्जेक देना और उसके बाद कम्पलिमेंट देना ठीक है क्या या लड़का अचा इस बाद गुद अवे वह लड़का बुरा है तो देट बुरा है तो देट बुरा नहीं है देट बुरा इज नूट बैट क्या वह लड़का बुरा है इस देट बुरा है अब है ये गाएं काली है दीज काउच दीज काउच चुकि सब्जेक प्लूरेल नंबर है इसलिए आज लिखेंगे इसके सब ये गाएं काली है दीज काउच आर नूट बलैक ये गाएं काली नहीं है तो दीज काउच आर नूट बलैक ये गाएं काली नहीं है दीज काउच आर नूट बलैक ये गाएं काली है दीज काउच आर नूट बलैक अब है क्या ये गाएं काली है क्या ये गाये काली हैं अब है वे बल्ले मजबूत है दोज बैट्स आर वे बल्ले मजबूत है दोज बैट्स आर एस्ट्रोम वे बल्ले मजबूत नहीं है दोज बैट्स आर नोट एस्ट्रोम वे बल्ले मजबूत नहीं है दोज बैट्स आर नोट एस्ट्रोम अब है क्या वे बली मजबूत हैं? आर दोजबैक्स एस्ट्रॉम क्या वे बली मजबूत हैं? आर दोजबैक्स एस्ट्रॉम